नमस्कादर, मैं हूँ प्रकाश का, इंडेक्स प्यू दो सब्टेंबर 2022, मार्केट खुला गैप डाउन, अपमू मिला फिर एक गैप डाउन मिला, फिर एक डाउन मिला, फिर एक बंद हुआ है, नेगेटिव मिला, स्ट्रक्शल ली देखा जाए, तो यह weakness है, important crucial support है, यहाँ पर 17,480 के आसपास, अगर कल अपमू मिलता है, तो रुकने की chance है, 17,700 नहीं है, यह resistance zone है, 17,700 से 17,800, यहाँ पर रुक सकता है मांकेट, अगर यह 17,480 ब्रीच हो जाता है, तो गिरावट आईगी, लेकिन support है करीब 17 राधा 300 और 400 के बीच हो, पोड़ डिफिकल्ट रहका अंदर शाथ है, अगर gap up खोलता है, तो अच्छा move down मिल सकता है, अगर flat कोलता है, तो थोड़ा limited down move मिलेगा, structurally यह रहा nifty का हाल, bank nifty का हाल क्या है, bank nifty का हाल भी वैसा ही है, gap down कोला, फिर up move मिला, फिर down move मिला, तो बं possible है, अगर अपनों मिलता है, तो 39,600 में resistance है, तो structurally bank nifty थोड़ा ज्यादा अच्छा है, nifty के मुकाबले, लेकिन देखना है कहां खुलता है bank nifty, अगर flat खुलता है, तो नीचे जाने की संभावना है, 39,000 में support है, तो 39,000 ब्रीच होगा, तो 38,500, upside 39,700 के आसपर, 600 के आसपर resistance है, mark कीजिए points और trade कीजिए points क्योंकि भाव भगवाना है, जब तक आप mark नहीं करेंगे, plan नहीं करेंगे trade, अब से trading कैसे होगा, इसलिए trade को पहले plan करना पढ़ता है, react नहीं करना पढ़ता है, उस समय जहां market को खोलना है, खोलने को, हम तो गहीं करेंगे, जो हम को करना है, okay, take care, enjoy the ride.